हेलो बचो मैं डॉक्टर डीन राठो आज यहां आपन कंजेक्टिव आइटीस पे बात करने आये हैं कंजेक्टिव आइटीस का दूसरा नाम आइफलू भी है और लोकल लेंग्वेज में बोले तो आँखों का आना भी है आजिए है कंजेक्टिव आइटीस एक तरस से आगर आंकों के उपर सनबसे उपर लें सानकाना आइटीस बोलते हैं अंजीक्टिव आडिस क के अंदर आंखे लाल हो जाती है आंखो में कभी-कभी दर्द भी होता दूप सहननी होती है, इसक्रीन की लाइट भी सहननी होती है, और आंकों से पानी आता है, नोर्मल एक्टिविटी में से दिख्कत आने लग जाए. इसक्रीन की लाइट है, इसके ऩलेट में साफ़ की माया है, इसके इस ने इसके अब है, अब दो अगर में ब्रोट जाएदा हो रहे हैं। अगर कोईवेक्टिए इंफेक्टिड हो जाये तो सबसे पहले तो इससे अपने जो भी डेली यूज की चीजिए किसी और को शेर करने के लिए भोलनी चाहिए और स्रुब ठीटमेंट मी लेना चाहिए हुसे डॉक्तर को दिखाके प्रोपर ट्रेटमेंट लिए प्रोपर जो तो इन सबसे चीजों से बचने के लिए आप प्रोपर टीटमेंट ले तो कुछ दिनों में आपका वारी इंफेक्शन भी टीक हो जाए को सेकेंड इंफेक्शन भी नियुगा कुछ बचाओ के लिए सबसे इंपोर्टेंट चीज तो वही है कि किसी इंफेक्टेड परसन या अंजान आदमी की कोई भी जीजे शेयर नी करें जैसे की तोलिया रूमाल वगेरा और उसकी बेट सीट पर जैसे आपन एक पोश्टिल के अंदा दो रूम होते हैं तो दोनों क कुछ प्रोब्लम आरी तो पहले हाथों को बोश्ट करें साबून से मिल जाए तो बहुत अच्छा है साबून से वोश करने के बाद ही आँखों के हाथ लगाए किसी की कोई भी चस्मा औगेरा शेयर ना करें बहुत सी बार दूप से बचने के लिए जैसे एक बाइक पर द बचाओ के लिए मैंने जिसे आप से बोला हैंड वोश आँखों पर यह अपने कोरोना के साबस में बोलाता हूँ बात बिल्कुल सही है इसके अंदर भी वायर इंफेक्शन है आपन को नियमी अंतराल पे हाथों को साबून से दोना है और पेस वोस्ट भी करना है और अगर अगर आँख पर कुछ भी आपन को कुछ प्रोब्लम आती है आँखों पर हाथ लगाए जिरोत परते पहले हैंड वोश करने के बाद ही आँखों पर हाथ लगाए ऐसे सीधे हाथ माल लगाए आशा करता हूँ बच्चों के आपको कंजेक्टिवाइटिस यह आई फ्लू के